हेलो स्टूडेंट्स, मैं Mrs Dean Lalbagh girls inter college से और यहाँ मैं अपने क्लास नाइन के बच्चों का वेलकम करती हूँ Lalbagh Girl's Inter College के यूट्यूब चैनल पर। और बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि गणित विषय में हमारा चैप्टर फोर चल रहा था, जिसका नाम था दो चर वाले रैखिक समीकरण। तो बच्चों, आइए चलते हैं, आज हम लोग हल करेंगे दो चर वाले रैखिक समीकरण।
तो बच्चों, चलते हैं दो चरों वाले रैखिक समीकरण की ओर। यहाँ पर जैसे कि पहले वाले क्लासेस में हम लोगों ने एक चर वाले रैखिक समीकरण का हल निकाला। मैंने यहाँ पर एक उदाहरण ले रखा है, two x plus three is equal to six. यदि यहाँ पर आपका जो वेरिएबल x है इसका यदि मान निकाला निकाला जाए तो आप लोग इसी तरीके से करेंगे, two x is equal to six, ये प्लस थ्री जब पक्षांतर होके जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा, तो two x is equal to three, x is equal to three upon two. तो इस तरीके से हम लोग पहले ही जान चुके थे कि एक चर वाले रैखिक समीकरण का हल अद्वितीय होता है। आज हम लोग जो कर रहे हैं वो दो चर वाले रैखिक समीकरण है। आपसे पूछा जाए कि इनके रैखिक समीकरण का हल किस प्रकार का होगा, तो आपका जवाब होगा अपरिमित। अपरिमित क्यों होगा, तो इसी चीज को आज हम लोग देखते हैं। जैसे मैंने एक उदाहरण लिया है, two x plus y is equal to seven. यदि हम इसमें, चूंकि वेरिएबल्स यहाँ पर दो हैं, चर राशियां देखी जाएं तो दो हैं, यदि जब हम x के लिए मान रखेंगे तो उसी के संगत y के अलग-अलग मान हमारे निकलते जाएंगे। किस तरीके से निकलेंगे उसी चीज़ को आज हम लोग पहले देखते हैं। आ, हो सकता है आपको इसी तरीके का कोई एक सवाल भी दे दिया जाए कि कहा जाए कि दिए गए समीकरण के चार हल निकालिए, या दिए गए समीकरण के तीन हल निकालिए, या दिए गए समीकरण के पांच हल निकालिए। तो एक ही सवाल में कई सारी चीज़ें हमारी कवर हो जाएंगी कि इस तरीके से हम देख पाएंगे कि ये दो चर वाला जो रैखिक समीकरण होता है उसके हल अपरिमित होते हैं कि नहीं होते। तो चलो चलते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर एक एक करके लिखेंगे। जब हम x का मान लेके शुरू करेंगे, अब बच्चों के माइंड में आएगा कि मैं कौन सा मान लेके शुरू करूं, तो ऑब्वियसली हमेशा वन से ही स्टार्ट करो, वन ले लो, टू ले लो, थ्री ले लो, डिफरेंट डिफरेंट मान ले सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि यदि मैंने वन लिया तो दूसरा भी वन ले, आप टू से भी करके देख सकते हो। तो कोई भी चार या पांच हल निकालने। सबसे पहले हमने यदि x is equal to one लिया तो किस तरीके से y निकालेंगे, तो जब भी आपको इस तरीके से करना होगा y के सापेक्ष, तो आप जो दी गई समीकरण है उसको इस फॉर्म में लिख लेंगे, y is equal to seven minus two x. Clear. अब जब हम x is equal to one रख रहे हैं, लिखने मतलब सॉरी रखने पर, तो y is equal to, so this implies that ये साइन होता है इस प्रकार का, या आप यहाँ भी लिख सकते हो, हिंदी में लिखना हो तो आप लिख सकते हो तो, तो y is equal to seven minus two into one, क्योंकि हम वन क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हमने यहाँ लिखा कि x is equal to one रखने पर। So y is equal to क्या मिल जाएगा, सेवन माइनस टू, यानी y is equal to five. तो जब हमने देखा कि x का मान हमने वन रखा तो x का मान वन रखने पर y का मान क्या मिल गया, फाइव। तो इस तरीके से एक हमारा पेयरिंग हो गई वन फाइव। वन फाइव से मतलब हो गया कि x is equal to one and y is equal to five. Clear. अब हमने दूसरा मान निकाल लिया। मान लीजिए हमारा मन कर रहा है कि हम तीन रखें, तो आप तीन रख लीजिए, दो भी रख सकते हैं, दो रखने पर कर लीजिए, जैसी मर्जी है। कोई यहाँ पर कंपलसरी नहीं है कि आप वन के बाद टू ना रखें, थ्री ना रखें या फोर ना रखें, कुछ भी रख सकते हैं, one two three four five. तो अब y is equal to क्या हो जाएगा जब हम टू रखेंगे x के प्लेस पर, तो seven minus two into two, y is equal to seven minus four, y is equal to three. तो इस तरीके से हमने देखा कि जब हम x का मान टू रख रहे हैं तो y is equal to क्या मिल रहा है, थ्री। तो टू कॉमा थ्री, यानी ये भुज हो गया कोटि, यानी x की वैल्यू टू हो गई और y की वैल्यू थ्री हो गई। अब हमने मान लीजिए x is equal to three रखा, तो हम यहाँ पर लिखेंगे x is equal to three रखने पर तो हमारा मिल जाएगा, क्योंकि हमने वहां पर क्या बनाया था, y is equal to seven minus two x, तो seven minus two into three, y is equal to seven minus six, y is equal to one. तो इस तरीके से हमने देखा कि जब हम y का मान, सॉरी x का मान थ्री रख रहे हैं तो y का मान हमें क्या मिल जा रहा है, वन। तो इस तरीके से बहुत सारे मान निकालते चले जाएंगे। आपका बच्चे कहेंगे सब तो मान प्लस में रखे गए, तो माइनस में भी रख सकते हैं। आप यहाँ पर लिख लीजिए x is equal to minus two रखने पर कोई इशू नहीं है, क्योंकि ये तो वेरिएबल से कुछ भी हो सकता है। तो जब आपने टू रखा, माइनस टू रखा है, तो y is equal to क्या हो जाएगा, seven minus two into minus two, y is equal to seven minus minus हमारा प्लस हो जाएगा, टू टू ज़ा four, y is equal to कितना हो जाएगा, इलेवन। तो इस तरीके से हमने देखा कि जब हम x की वैल्यू माइनस टू रखते हैं तो y की वैल्यू हमें मिलती है इलेवन। तो इस तरीके से हमने देख लिया कि x is equal to one रखा तो y is equal to five, x is equal to two रखा तो y is equal to three, and x is equal to three रखा तो y is equal to one, x is equal to minus two रखा तो y is equal to eleven. तो हम क्या देखते हैं कि इस तरीके से हमें x के प्रत्येक मान के संगत y के एक अलग-अलग मान हमें प्राप्त हो रहे हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो दिए गए समीकरण होता है दो चर वाले, तो उनके जो हल होते हैं वो कैसे मिलते हैं हमको, अपरिमित। ठीक है, तो यहाँ से हमें पता चला कि दो चर वाले रैखिक समीकरण का हल अपरिमित होता है और एक कोई भी दो चर वाला रैखिक समीकरण मिल जाए तो हम उससे अलग अलग मान भी निकाल सकते हैं। क्वेश्चन हम आपसे पूछें कि दो चर वाले रैखिक समीकरण के कितने हल होते हैं? अभी हमने बोला कि अपरिमित होते हैं तो आपका आंसर क्या होगा? माइंड में सेट हो गया? तो हम कह सकते हैं कि दो चर वाले अपरिमित और अनेक हल हो सकते हैं। तो इस तरीके से हम को ज़रूरी नहीं है कि कोई क्वेश्चन मिले सॉल्व करने के लिए तभी हम सॉल्व करें। कभी कभी बिना सॉल्यूशन के ही आंसर पूछ सकता है कि जैसे अभी हमने बोली, पूछा कि दो चर वाले एक रैखिक समीकरण के कितने हल होते हैं तो आपने अभी खुद ही प्रैक्टिकली देखा तो आप आंसर देंगे कि दो चर वाले एक रैखिक समीकरण के अपरिमित और अनेक हल हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, x के किस मान के लिए x is equal to minus one समीकरण x plus y is equal to five का एक हल होगा। देखिए किस मान के लिए, तो जो भी हमें दिया जाए x is equal to minus one बोल रखा है, तो जो दिया गया समीकरण है x plus y is equal to five, तो यहाँ पर आप x का मान क्या दिया गया है माइनस वन, तो माइनस वन रख लिया और y is equal to five, तो y is equal to क्या हो जाएगा फाइव, और जब माइनस वन पक्षांतर होके इधर आएगा तो प्लस वन हो जाएगा, y is equal to six. तो इस तरीके से आप कह सकते हैं, सॉरी यहाँ पर क्वेश्चन x के किस मान के लिए नहीं है, क्वेश्चन है आपका y के किस मान के लिए, क्योंकि x का तो दिया ही गया है ना। क्वेश्चन है y के किस मान के लिए x is equal to minus one समीकरण x plus y is equal to का x is equal to five का एक हल होगा। तो जब हमें दी गई जो समीकरण होती है उसमें हम लोग जो मान होता है वो रख देते हैं और मान रख करके दूसरे वाले चर राशि का मान निकाल लेते हैं, और इस तरीके से हम कह सकते हैं कि अतः y के किस मान के लिए, तो आप कहेंगे y के सिक्स के सिक्स मान के लिए x is equal to minus one समीकरण का एक हल होगा। इसी क्वेश्चन को वो इस तरीके से भी कह सकता है कि x के किस मान के लिए दिए गए समीकरण में y का ये मूल होगा या ये हल होगा या किस मान के लिए शून्य होगा। तो आपका किसी भी तरीके का क्वेश्चन आए तो आप इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। मान लीजिए आपसे यही कह दे कि दिया गया समीकरण x plus y is equal to five है या three x plus two y is equal to one है, तो कहे कि क्या x is equal to minus two या y is equal to three दिए गए समीकरण का हल होगा।
हम क्या करेंगे? तो जो दी गई समीकरण होती है उसको सबसे पहले लिख लेंगे, ठीक। अब इसमें आप देख रहे हो इज इक्वल टू के इस तरफ आपका लेफ्ट हैंड साइड है, इज इक्वल टू के इस तरफ आपका जो वन है वो राइट हैंड साइड में। जो एक्स और वाई की वैल्यूज दी जाती हैं वो आप लिख लीजिए। Left hand side is equal to three x plus two y. अब देख रहे हैं एक्स की वैल्यू क्या है, माइनस टू, तो माइनस टू रख दी, प्लस टू वाई की वैल्यू क्या है, थ्री। <clears throat> तो आपने मल्टीप्लाई कर दिया, थ्री टू ज़ा सिक्स, माइनस है तो माइनस रहेगा, प्लस थ्री टू ज़ा सिक्स इज इक्वल टू क्या हो गया, ज़ीरो, जो कि does not is equal to right hand side. देखिए जब आपका एक्स और वाई के मान दें, क्योंकि ये एक समीकरण है तो समीकरण का जब इज इक्वल टू मतलब है कि लेफ्ट हैंड साइड की जो वैल्यू होगी वो राइट हैंड साइड की क्या होगी, बराबर होगी, जो कि यहाँ क्या बरा, बराबर आ रही है, बराबर के अकॉर्डिंग आना हमारा क्या चाहिए था, वन, जो कि वन नहीं आया। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि x is equal to minus two और y is equal to three दिए गए समीकरण का हल नहीं है। हल कब होता, जब हमारा लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते और राइट हैंड साइड के बराबर हमारा क्या आ जाता, मान आ जाता। तो इस तरीके से हम ऐसे भी क्वेश्चन कर सकते हैं। क्वेश्चन आपका इस तरीके से भी दे सकता है कि दिए गए इक्वेशन के अकॉर्डिंग आपको कोई मान दे दे और तब कह दे कि के का मान निकालिए ये। तो इस तरीके से आप Exercise 4B पूरी कर सकते हैं। तो बच्चों में जहाँ तक समझ लग रहा है कि आप इस Exercise को आसानी से कर लेंगे और पूरे क्वेश्चन आपके 4B में है, तो आप सारे ही क्वेश्चन 4B के अति लघु, लघु और दीर्घ कर लीजिएगा। तो इसी के साथ हम चलते हैं। ओके बाय बच्चों, और नेक्स्ट Exercise के साथ जल्दी ही मिलेंगे। Thank you.